अब दखेे, प्लस और माईनस तो माईनस होता है, बट यहां पर यह भी धियार रखना होता है, कि हमारी बड़ी संख्या क्या है? माईनस में है, तो यहां पर भी जब पावर में कनवर्ट होगा, उ वह मैंनस बनेगा और नीचे हो जाएगा, दो, आब यह कैसे हुआ, यह भी पावर में कैसे या आपको डेस्ट करते हैं तो आपको इस तैप का नम्मर लिखके दे आजाता है आपके प्रेस्क्वाने जाता है। य CC4 एक बार इस वहाँ पर क ही लिखा जाता है इसलिए आपको पावर से addition में convert करना आना चाहिए तो मैं बताने वाला हूँ आपको बहुत ही आसान सा formula या फिर आप उसको trick भी बोल सकते हैं क्योंकि आप इसको एक बार सिख जाएंगे तो कोई भी prescription card के number को आप addition में convert कर सकते हैं और addition हो तो उसको power में convert कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं हम यह सब कैसे करते हैं ओके फ्रेंड तो हम यहाँ पर looking question ले लेते हैं चलिए पहले तो plus plus में ही देखते हैं यह देखिए plus 0.5 अभी खाली spherical number कोई मैं बता रहा हूँ doctor क्या लेख देते हैं ऐसा और addition लेख देते हैं इस टाइप का इसको बहुत है माल लेते हैं जो भी हम power यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं आप पान के चल लाए कि वह बहुत हाईगा है तो यहाँ पर देखिए addition लिखा हुआ है यह होगी हमारा पहला सवाल दूसरा हम ले लेते हैं एक minus को ले लेते हैं ठीक है एक प्लस में प्लस हो गया एक minus में प्लस हो गया अब यहाँ पर देखिए एक और इस टाइप का भी आपको देखने को मिलेगा जैसे कि उपर का power ज्यादा होता है जैसे माइनस चार हो गया और एडिसन में डॉक्टर लिख देते हैं कभी कभी प्लस दो इस टाइप कभी दे देते हैं ठीक है इसको पहले हल कर लेते हैं उसके बाद हम जो थोड़ा difficult होता है उसको देखेंगे तो देखें यहाँ पे सबसे first हम देखते हैं इसको हल कैसे करना है इसके लिए ना मैं पाद रखना है बस इसी फार्मूले से आप जो है सभी पावा टू एडिसन को कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ तो चलिए यह हमारा first है तो इसको हल कैसे करना है यहाँ पर क्या है प्लस और प्लस है तो वह प्लस ही हो जाएगा याने की जूड़ जाएगा यहाँ पर तो सेम ही रहेगा यह हमार डिस्टेंस का विजन हो गया ठीक अब प्लस प्लस है तो प्लस जूड़ जाएगा तो यह पावर इसको बन जाएगा प्लस टू यह पहले एडिसन था हम इसको पावर में गणवर्ट कर दिया कई वर क्या होता है कि डॉक्टर पावर लेक देते ह इसके लिए फार्मूला काम नहीं आएगा ठीक है इसके लिए आपको दिमाग लगाने जरूत पड़ेगी दिमाग कैसे लगाने वो भी मैं बता देता हूं जब भी पावर होता है तो आप इसमें एड करेंगे तो ज्यादा हो जाएगा उसको कम करेंगे तभी तो एडिसन में स्मस्भं मैम स करेंगे चीन और देखें और हमारे बन जाएगा तो यह स्वाझ प्लड़ा से हो जाए फोड़ा से कई लोगे सोशने सर उपर बहुत ज्यादा नमबर है और एडिसन कम आ रहा है जनरली हम देखते हैं कि एडिसन में ज़्यादा रहता है लेकिन यह एडिसन कम है तो ऐसे में बहुत लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं तो इसके देखिए डिस्टेंस का माइनस चारी आएगा यह हो गया अब देखिए प्लस और माइनस तो मा अधी संख्या क्या है माइनस में तो यहां पर भी जब पावर में कन्फ्यूज होगा वह माइनस बनेगा और नीचे हो जाएगा दो अब यह कैसे हुआ यह भी मैं बता देता हूं देखिए आपने चार नमबर का ट्राइल से एक लेंस ले लिजे चार नमबर का लेंस ले ल माइनस टू बच जाएगा है ना तो यह इस तरीके से हल हो जाता है यहां पर वही चीज ध्यान देना है इस फार्मले को याद रखना है और जो भी बड़ी संख्या है उसके साइन को यहां पर एट करना है तो इस तरीके से आप इसको सॉल कर पाएंगे अब चलिए थोड़ सीधा एटिसान 1.5 इस टाइप कर लिख देता है यह हमारे स्पेरिकल नंबर हो गया यह से लेंडिकल नंबर हो गया एक्सिस हो गया और एटिसन है अपना 1.5 का इसको भी सहल करने को वही फार्मुला है कुछ भी नया नहीं है प्लस प्लस है तो सीधा सीधा वह जूड जाएगा तो यह हमारा पावर इस टेट पावर बन जाएगा यह ठीक है तो यह हो गया बहुत यह आसानी सामने इसको सॉल्व कर लिया अब देखते हैं इसके बाद एक और आता है जो थोड़ा सा कंफ्यूजर रहता है सवाल मैं लिख देता हूं यहां पर जैसे कि माल है दूर है और यह है 90 आप इसमें एडिशन साम्ने वाले ने लिख लिए कि अधा कि ट्व यहां पिस्वा सलों करना है हमको पावर में यह कठीन कियों है वह भी देख़ेंगे दिखीक यहां पर क्या है यहां पर फ्लक्ला से क्रार। cross compound है, तो cross compound से addition लिखा हुआ है और इसको convert करेंगे हम normal power में, तो वो कैसे करेंगे उससे पहले हमको पहले cross को normal power मिलाना है, तो वो हम कैसे करेंगे, चली आगे देखते हैं तो ये तो हो गया हमारा सवाल, तो सबसे पहले हमको क्या करना है इसको पहले normal मिनाना है normal कैसे लाते हैं देगे यहां पर सबसे पहले हम को distance को ही distance को पहले clear करना है तो देगे प्लस और minus क्या होता है माइनस होता है आपको पता चल गया तो यह घर जायगा याने कि यहां पर आजाएगा 0.5 ही आजाएगा कहां से आया इधर से प्लस बन को घटा दिए प्लस माइनस माइनस होता है क्योंकि तो इसमें घटा देंगे तो यह आपको पाइंट 5 और यहां पर इसलेंडर जो है वो चेंज नहीं होगा यह पाइंट 5 ही आएगा ठीक है अब देखिए अब देखिए एक्सिस कैसे बदल जाएगा एक्सिस हो जाएगा 180 अब आप सोच रहे होंगे कि यह 180 कहां से आ गया तो उसको भी मैं क्लियर कर देता हूं देखिए पावर का सिस्टम रहता है कि अगर आपका 90 है तो इसमें 98 हो जाता है ठीक है तो यह 180 आ जाएगा वैसे यह अगर 90 से जादा है याने कि 100 हो गया तो इसमें जो है आपका 90 माइनस हो जाता है तो आपको क्या बचेगा 10 अगर माली जी के बाद यहाँ पे 100 होता है तो यहाँ पे हम एक्सिस 10 लिखते है तो आप यह मान की चले कि 10 से लेकर 90 तक 90 डिगरी तक अगर आता है तो आपको 90 प अब फिर से एडिसन आगे हमारा प्लस टू अब यह सिंपल होगी अब इसको हम पावर में कनवर्ट करेंगे तो पावर में कनवर्ट करने के लिए उपर जैसा गता ऐसा .5 में प्लस .5 180 नीचे लाइन खिर दो अब हम near का near देखेंगे near क्या है addition लिखा हुआ है मतलब जूड जाएगा तो यहाँ बड़ी संख्या भी 2 है तो यहाँ पी सीधा सीधा 2.5 .5 और 180 तो इस तरीके से आपका यह power निकल गया है डॉक्टर अगर power लिखते हैं तो आप उसको addition में convert कर सकते हैं इसी तरीके से देखें, power लिखा होता है तो आप मान के चलिए उपर वाले संख्या से घटा देना है ठीक है और addition लिखा है तो उपर वाले संख्या से जोड देना है लेकिन मैंने इससे पहले आपको minus वाला भी बताया है तो minus में उसको जोड दिया जाता है ठीक है और अगर minus हो तो उसको घटा देते हैं प्लस हो तो जोड देते हैं तो यही formula से आपको यह सब काम करना है वेलपरन उमीद करता हूँ इस वीडियो को आपने ध्यान से देखा होगा नहीं देखा है तो फिर वही comment करेंगे कि साथ इसका addition कैसे निकाले इसलिए मैं आपसे गुजारिस करूँगा ध्यान से वीडियो को देखिए उसके बाद अगर कोई doubt होता है तो comment में लिखतीजिए वीडियो में अब तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं ओमडॉक चैनल के साथ नेक्स्ट टुर्टोरियल सीरीज में तब तक के लिए नमस्कार चैनल